आज का चैप्टर जो है ना, ये जो यूनिट है ना अपने आप में बिल्कुल अलग यूनिट है, हर एक चैप्टर आपस में किसी से कनेक्टेड है ही नहीं। तो आज करने जा रहे हैं हम valuation of goodwill. और valuation of goodwill हमारा जो चैप्टर है ना, हमने कभी ना कभी पढ़ा हुआ है। ट्वेल्थ क्लास के अंदर आपके बुक का सेकंड चैप्टर, मतलब फंडामेंटल के बाद अगला जो पढ़ते थे goodwill. तो देखा देखा जाए तो यहाँ पे और वहां पे जो valuation of goodwill है ज्यादा फर्क नहीं है, थोड़ा सा उसका एक्सटेंशन है। तो इस चैप्टर के अंदर मैं कुछ ट्वेल्थ के भी वीडियो डाल दूंगा ताकि आपको पुराना रिमाइंड हो जाए और ये समझने में इजी हो आपको, ठीक है, समझने में थोड़ा सा इजी हो। तो अगर हम बात करते हैं इसके अंदर तो कुछ मेथड्स हैं valuation of goodwill के, जैसे super profit method, capitalisation method या average profit method. पहले भी हमने देखा है, वही सारे मेथड है। एक मेथड इसके अंदर ऐड हो जाएगा, that is आपका होगा एन्युटी मेथड, जो ऐड हो जाएगा। बहुत सिंपल सा, पहले क्या क्या सीखने वाले हैं इसके अंदर देख लेते हैं, फॉर्मूले वगैरह के डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहले valuation of goodwill. Sir valuation of goodwill क्यों किया जाता है, क्वेश्चन कई बार पूछा जा सकता है। तो हमें अपनी कंपनी को जब कहीं बेचना होगा तो हमें एक वैल्यू निकाल के बताना पड़ेगा सामने वाले को कि हमारे फर्म का goodwill, हमारी कंपनी का goodwill क्या है। या फिर हमें कुछ इन्वेस्टमेंट अपने पास मंगवाना हो तब भी हमें अपने कंपनी का क्या करना पड़ता है, वैल्यूएशन goodwill करना पड़ता है। तो उसको करने का एक मेथड्स है कुछ, वो मेथड्स देख लेंगे। सर क्या क्या मेथड्स हैं? सर पहला है एवरेज, average profit method. एक से दो दिन की क्लास का ये चैप्टर है, आज एक क्लास और बस खत्म। इसके बाद सर दूसरा method that is super profit method. हम एक एक करके ही मेथड कवर करेंगे और इसके कुछ कुछ छोटे छोटे क्वेश्चंस ना आपके मैं ट्वेल्थ वाले डाल दूंगा, सो that आपको रिकॉल हो जाए पूरा कि ये बेसिक बेसिक थे, उसके बाद एडवांस वाले क्वेश्चन करोगे तो सिंपल लगेगा। तीसरा है कैपिटलाइजेशन मेथड।
कैपिटलाइजेशन मेथड, ये मेथड हमने पहले देखा हुआ है, बस थोड़ा एडवांस बढ़ जाएगा लेवल। लास्ट मेथड क्या आएगा सर? एन्युटी मेथड। ये हो गए हमारे कितने मेथड? चार मेथड। ठीक है, हम सबसे पहले एवरेज प्रॉफिट की बात कर लेंगे, average profit method का क्या है, उसके बाद सुपर, मैंने सुपर को क्या लिख दिया है, हाँ ठीक तो है, सुपर प्रॉफिट मेथड और एक capitalisation method. Average profit method के अंदर भी दो पार्ट होते हैं, एक होता है वेटेड एवरेज और एक होता है नॉर्मल। तो अगर मैं इसको भी पार्ट में तोड़ दूं तो दो तरीके होते हैं यहां पे भी, एक होता है नॉर्मल और एक होता है वेटेड, एक होता है वेटेड। सर नॉर्मल अगर वेटेड की हम बात करें तो सर नॉर्मल के अंदर भी दो पार्ट आ जाएंगे सर, एक आएगा विद एडजस्ट, विदाउट एडजस्टमेंट, हालांकि ये बारहवीं तक आता था अब नहीं आएगा, और एक होगा विद एडजस्टमेंट। वेटेड एवरेज एक सिंपल रहता है, सुपर प्रॉफिट सिंपल है सर, इसके अंदर भी दो और पार्ट आ जाते हैं सर, कैपिटलाइजेशन एवरेज प्रॉफिट पे, एवरेज प्रॉफिट के अकॉर्डिंग और सर सुपर प्रॉफिट के अकॉर्डिंग, एक एवरेज प्रॉफिट के अकॉर्डिंग और एक सर सुपर प्रॉफिट के अकॉर्डिंग। तो इतने सारे हम टॉपिक्स इसके अंदर कवर करने वाले हैं, हम एक एक करके कवर करेंगे। सबसे पहले हम एवरेज प्रॉफिट को कवर करेंगे अच्छी तरीके से, इसके अंदर नॉर्मल वाला देख लेंगे, वेटेड देख लेंगे, सारा देख लेंगे इसके अंदर, और विद एडजस्टमेंट विदाउट एडजस्टमेंट क्या है, फिर हम सुपर करेंगे, फिर कैपिटलाइजेशन अलग अलग रहेगा। तो मे बी पॉसिबल है कि हम आज ये वाला पूरा कंप्लीट कर ले, कौन से वाला, average profit method अभी हम पूरा कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए आते हैं हम आगे टॉपिक लेके, average profit method.
profit method. Sir average profit method का फॉर्मूला क्या है? कहता है जो प्रॉफिट डिसाइड होगा उसके हिसाब से, यानी फॉर्मूला सर है एवरेज प्रॉफिट, यानी average profit method के अकॉर्डिंग goodwill. तो यहां पे आएगा कैसे sir? Goodwill is equal to average profit into में नंबर ऑफ परचेज ईयर। अब सर हमें इसमें क्या समझना पड़ेगा, what is the average profit. तो एवरेज प्रॉफिट क्या होता है? हमें हर साल का प्रॉफिट गिवन होगा, ईयर वन, ईयर टू, ईयर थ्री, ईयर फोर। तो हर एक साल का प्रॉफिट, जैसे फर्स्ट ईयर गिवन होगा, प्लस सेकेंड ईयर का प्रॉफिट, प्लस थर्ड ईयर का प्रॉफिट, और जिस साल का लॉस होगा माइनस कर देंगे, मान लेते हैं फोर्थ ईयर का लॉस। तो हमारे पास चार साल आ गए, तो इसको डिवाइड कर देंगे किससे सर हम? चार साल से। तो अगर इस प्रॉफिट को नंबर ऑफ ईयर से डिवाइड कर देते हैं तो क्या निकल जाता है हमारा एवरेज प्रॉफिट। अगर आपका एवरेज प्रॉफिट आप फाइंड कर लेते हो तो आपको क्या करना है, बस नंबर ऑफ परचेज ईयर से मल्टीप्लाई करना है। Number of purchase year always question में आपको गिवन होगा। अब जो ईयर वन का प्रॉफिट, ईयर टू का प्रॉफिट, ये जो प्रॉफिट होता है ये कौन सा प्रॉफिट होगा सर? जो यहां प्रॉफिट लेना है वो प्रॉफिट लेना है आपको करेक्ट प्रॉफिट। करेक्ट प्रॉफिट से मतलब है बिजनेस का प्रॉफिट, बिजनेस प्रॉफिट से मतलब है फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट, ऐसा प्रॉफिट जो कि फ्यूचर में मेंटेनेबल हो। इस सब के मीनिंग और इसको समझना होगा करेक्ट प्रॉफिट क्या है। जैसे सपोज करो मैंने ईयर वन में, फर्स्ट ईयर में मैंने आपको बोला कि मेरा प्रॉफिट है पचास हजार और मैंने बताया इसके अंदर से ना हमने डायरेक्टर की सैलरी माइनस ही नहीं की है, क्योंकि कंपनी चल रहा है तो यहाँ पार्टनर की बात नहीं चलेगी, यहाँ किसकी बात चलेगी आपकी डायरेक्टर की। तो मान लेते हैं कि डायरेक्टर की सैलरी हमने माइनस ही नहीं किया, तो इसका मतलब जो आपको ये प्रॉफिट गिवन है ये प्रॉफिट गलत प्रॉफिट हो गया भाई साहब। जो डायरेक्टर का प्रॉफिट था वो था मान लेते हैं दो हज़ार। तो यानी जो हमारा करेक्ट प्रॉफिट निकल के आएगा, हम कैसे निकालें, इसमें से पहले 2000 माइनस करेंगे और दैट इज हमारा आ जाएगा कितना, 50 में से दो गए तो 48, और ये प्रॉफिट कौन सा आएगा हमारा करेक्ट, और ये प्रॉफिट यहाँ पे लिखा जाएगा। यानी आपको एक प्रॉफिट दे देगा, उस प्रॉफिट में कुछ चीजें या तो एक्स्ट्रा माइनस कर दिया होगा या उस प्रॉफिट के अंदर कोई चीज माइनस करना भूल गया होगा, तो उसको पहले हम ठीक करेंगे प्रॉफिट को, उस प्रॉफिट से एवरेज प्रॉफिट निकालेंगे। अब एक होता है फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट। मान लेते हैं डायरेक्टर का मुझे अब दूसरे साल में आ जाते हैं, सेकेंड ईयर के अंदर मैंने प्रॉफिट आपको बताया, सपोज करो बीस हजार, और मैंने बोला जो पहले डायरेक्टर की सैलरी पेड करा करते थे अब पेड करने की जरूरत नहीं है, या जो मेरा रेंट अब आ रहा है अगले साल से मेरी जिस, जिस कंपनी ने मुझे खरीदा है, फॉर एग्जांपल मेरी कंपनी को दूसरी कंपनी खरीदने जा रही है, उसके लिए वैल्यूएशन कर रहे हैं, तो उसी के प्रॉपर्टी पे अब हम काम करेंगे तो मुझे रेंट भी नहीं देना पड़ेगा, तो दो हजार रुपए मेरे रेंट बच जाएँगे, दो हजार रुपए मेरा डायरेक्टर का सैलरी बच जाएगा, तो अल्टीमेटली फ्यूचर में मेरा प्रॉफिट बढ़ के ही आएगा अब तो, क्योंकि ये खर्चे जो होते हैं एग्जिस्टेंस में वो अब फ्यूचर में, तो मैं क्या करूँगा, जो खर्चे फ्यूचर में नहीं होंगे उसको ऐड करके दो दो हजार करके इसको चौबीस हजार कर दूँगा और ये फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट हो जाएगा। यानी सर फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट कौन सा होता है, वो प्रॉफिट जो आपका प्रॉफिट है और प्रेजेंट में जो जो खर्चे हो रहे हैं वो खर्चे फ्यूचर में एक साल के बाद, छह महीने के बाद नहीं होंगे, आपको पहले से पता चल जाता है, तो उस खर्चे को आप वापस से एड ऑन कर दीजिए तो आपका वो प्रॉफिट का हिस्सा माना जाएगा। वो क्या होगा, profit future, future profit, future profit maintain, यानी आपका जो फ्यूचर प्रॉफिट मेंटेनेबल ये माना जाएगा। ऐसा कब पॉसिबल होता है वो भी देख लीजिए, अभी हम करेंगे, इस पे सवाल भी आएँगे। ऐसा कब पॉसिबल होता है हमारा, मान लीजिए एक पी क्यू आर लिमिटेड है, ठीक है, इसका प्रॉफिट है बीस हजार रुपए, और एक एस क्यू पी लिमिटेड है और ये प्रॉपर्टी डीलर है, इसके बहुत सारे मकान हैं, और जो ये कंपनी है ना, ये जो कंपनी आपको दिख रहा है, ये कंपनी अपना बिजनेस ना इसी के मकान में कर रहा है, ठीक है ना, ये इसी के मकान में अपना बिजनेस कर रहा है, और यहाँ का रेंट ये पाँच हजार रुपए का पेमेंट कर रहा है। कहानी समझ में आ रही है? नाउ इसने डिसाइड किया एस क्यू पी लिमिटेड ने कि हम एक काम करते हैं यार, इस कंपनी को ही खरीद लेते हैं।
अब ये कंपनी बिक जाएगी। अब बिक गई तो ये कंपनी पी क्यू आर लिमिटेड किसकी कंपनी मानी जाएगी? इसकी कंपनी मानी जाएगी। अब जो ये रेंट दे रहा था ये इस कंपनी को, क्या अब ये पी क्यू आर लिमिटेड इसको रेंट देगा क्या? नहीं, क्योंकि ये तो उसी की कंपनी हो गई। तो फ्यूचर के अंदर जो रेंट पाँच हजार है वो बच जाएगा, बच जाएगा ना। तो हम अब फ्यूचर में पाँच हजार रेंट का फायदा होगा तो उसको ऐड करके हम जो प्रॉफिट बोलेंगे future maintainable profit that is पच्चीस हजार। यानी जो प्रॉफिट होगा, अगर कोई ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि माइनस होने चाहिए नहीं हुए, उसको माइनस कर देंगे और फ्यूचर वाले से रिलेटेड भी काम करेंगे। अच्छा सर, इसका मतलब सर जो प्रॉफिट होगा उस प्रॉफिट में कुछ एडजस्टमेंट लगेगा आपका। जैसे अगर आपने कोई डिविडेंड रिसीव किया है तो सर डिविडेंड रिसीव आपका बिजनेस नहीं है तो इसमें से माइनस करिए। अगर आपका कोई एबनॉर्मल लॉस है तो सर ये भी बिजनेस का पार्ट नहीं है, इसको भी माइनस कर दीजिए, इसको ऐड करिए। सॉरी, मैं जहाँ पे ब्रैकेट नहीं लगा रहा तो समझो उसको ऐड ही कह रहा हूँ, ठीक है ना। बिजनेस का इंश्योरेंस, अगर बिजनेस का इंश्योरेंस आपने नहीं करवाया, पेमेंट नहीं किया जो करना चाहिए था आपको, तो क्या कर दीजिए आप, माइनस कर दीजिए। अगर कोई एबनॉर्मल गेन है, फायदा हुआ जो कि बिजनेस का नहीं है, उसको भी क्या कर दीजिए आप, माइनस कर दीजिए। अगर कोई वर्कमैन कंपनसेशन, वर्कमैन कह रहा हूँ, वॉलेंट्री रिटायरमेंट, या यहाँ पे वॉलेंट्री रिटायरमेंट का तो पार्ट आएगा नहीं, बस यही लेते हैं। अब जो ये प्रॉफिट आएगा, ये प्रॉफिट कौन सा होगा, करेक्ट प्रॉफिट। अगर कोई एसेट्स आपने पी एंड एल में दिखा दिया, मैं पूछता हूँ मैंने मोटर कार एक बाइक खरीदा, उसको पी एंड एल में दिखा दिया डेबिट साइड में, तो उसे दिखाना कहाँ चाहिए था हमें, एसेट्स में दिखाना चाहिए, उसको कहाँ दिखाना चाहिए, लेकिन मैंने दिखा कहाँ रखा है, पी एंड एल के डेबिट में। अब पी एंड एल के डेबिट में दिखाया तो गलत हो गया ना हमारा प्रॉफिट, तो हम उस प्रॉफिट को क्या करेंगे, उस जो खर्चा दिखाया उसको हटाएँगे, तो हमारा प्रॉफिट क्या होगा, बढ़ जाएगा, तो उसे क्या कर देंगे हम, ऐड कर देंगे। मान लो एक डेप्रीशिएशन दिखाना था, वो दिखाया ही नहीं अब तक, तो प्रॉफिट कैसे ठीक किया जाए, उस डेप्रीशिएशन को क्या कर देंगे हम, माइनस कर देंगे, उस डेप्रीशिएशन को क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, ठीक है ना।
तो हम क्या देख रहे थे सर? हम देख रहे थे average profit method से goodwill कैसे निकाला जाए, नॉर्मल विद एडजस्टमेंट और विदाउट एडजस्टमेंट दोनों देख लिया। मतलब छोटे छोटे से, अगर सिंपल प्रॉफिट आपको बिल्कुल करेक्ट दे दे, कुछ करना ही नहीं है तो विदाउट एडजस्टमेंट है, नॉर्मल हो गया। एडजस्टमेंट वाले में क्या होगा, आपको प्रॉफिट में पहले कुछ माइनस प्लस करना पड़ेगा, उसके बाद फिर देन आप आगे बढ़ सकते हो, तो इसे बोल दिया एडजस्टमेंट। फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट क्या होता है, जो फ्यूचर में हमें लगता है कि ये पैसा बच सकता है या फ्यूचर में ये पैसा हमें मिलेगा, उसको एड लेस करके हम क्या बना सकते हैं, फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट, क्योंकि goodwill इसी पर डिसाइड होता है कि फ्यूचर में कितना कमाया जाएगा। ठीक है, चलिए सर इसके ऊपर ना कुछ सवाल ले लेते हैं एक फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट के ऊपर, थोड़ा सा आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें क्या चेंजेस है और क्या बदलाव है। Control shift plus valuation of goodwill. ये सारे क्वेश्चंस जो है ना वो मैं हर बार कहूँगा किसके हैं, आपके किताब के। मैं जी आर मोंगा फॉलो कर रहा हूं, उसके अकॉर्डिंग मैं करवाता जा रहा हूं आपको। किताब के भी कर रहे हैं हम और टेन ईयर के भी कर रहे हैं। अगर इतना कर लेते हैं तो इनफ है आपके एग्जाम के लिए, और कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन और भी होगा तो वो भी कर लेंगे। चलिए देखिए आपके सामने सवाल है, कहता है क्या है, Cipla limited desire selling a business Shruti limited, यानी एक कंपनी सिप्ला लिमिटेड है, उसने सोचा है कि मैं अपने बिजनेस को बेच देना है। किसको बेच देना है? श्रुति लिमिटेड को। Has earn the following profit after tax past three year, पिछले तीन सालों में उसने जो कमाया that is for four lakh five fifty six forty कमा लिया इसने। Following facts need to be taken consideration, मतलब आपको कुछ फैक्ट्स हैं जो जानना पड़ेगा, क्योंकि अब हम जो है शिल्पा लिमिटेड कंपनी जो है दूसरी कंपनी एक्वायर कर रही है। तो एक मैं लिख लेता हूं, एसपी कर देता हूं लिमिटेड, और एक कौन खरीदा है, श्रुति एस एच लिमिटेड कर देता हूं। ठीक है, अब एक कंपनी ने दूसरे कंपनी को खरीद लिया ना, ठीक है, ये सेलर कंपनी है, ये बिक जाएगा, और ये कौन है, बायर। इस टाइप के आपने पॉइंट बहुत सारे अमेलगमेशन में सेलर बायर, आपसे कोई नया नई बात नहीं है कि आपने पहले सुना हुआ है जब हमने क्लास में किया था, रेगुलर क्लास में।
यानी तीन साल के प्रॉफिट है, पहले हम तीन साल के प्रॉफिट को लिख लें और इसमें कह रहा है कुछ एडजस्टमेंट है, ये बेसिकली उसको करना है। कैलकुलेट फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट के फ्यूचर में कितना प्रॉफिट होगा। goodwill निकालनी बड़ी बात नहीं है, बस फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट निकल जाए, एवरेज करना है, तीन से डिवाइड और निकल जाएगा। तो तीन सालों का प्रॉफिट है ना। चलिए इसको ऐसे कर लेते हैं। और सर ये सारे सवाल ना टेक्निकल वर्ड चेंज हुए, जिसका ट्वेल्थ क्लास में बहुत ज़्यादा स्ट्रांग अच्छे से पढ़ा है ना, उनको थोड़ा बहुत याद भी आ गया था, ये तो था। और इस चैप्टर को तो ट्वेल्थ में ना वैल्यू ही नहीं दिया करते थे, पेपर में नहीं आता था ये, क्योंकि पेपर में एडमिशन आया करता था। ये चैप्टर तो बोलते ये तो हो जाएगा, इसको तो वैसे ही बोलते थे इसे हटाओ ना, ये तो कर लेंगे। मतलब अब ये इंपॉर्टेंट है, दस नंबर का सवाल आएगा। कौन कौन से साल का है? First year, second year, third year, नाम दे दिया। ईयर तो नहीं दे रखा था, नहीं दे रखा था। सबसे पहले प्रॉफिट दे रहा है सर, प्रॉफिट कितना है हमारा? चार लाख। और प्रॉफिट कितने? और छह लाख। समझ में आए? ठीक है, ये तो लिख लिया। अब एडजस्टमेंट देखते जाएँगे और पढ़ते जाएँगे, करते जाएँगे। कहता है डायरेक्टर फी पचास हजार per year will be noted payable by Shruti limited whose existing board of easily manage the additional work. कहता है भैया श्रुति लिमिटेड का एक डायरेक्टर हमारे पास आके काम किया करता था और हम श्रुति लिमिटेड, वो डायरेक्टर जो ये लिमिटेड शिल्पा लिमिटेड, इसको एक्स्ट्रा पैसे दिया करता था, किसके? इसके डायरेक्टर को। अब जब ये कंपनी आपस में मिल जाएँगे तो क्या मुझे डायरेक्टर को ये पचास हजार देना पड़ेगा? ये फायदा हो जाएगा फ्यूचर में। दोबारा पढ़ देता हूं, डायरेक्टर फी पचास हजार per year will be not to be payable by Shruti limited whose existing board of easily manage additional work. इसके जो बोर्ड है वही मैनेज कर देंगे हमारे वर्क को, हमें डायरेक्टर को और अलग से पैसे देने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। समझ में आई बात आपको? तो हमें प्रॉफिट को क्या कर देना चाहिए फ्यूचर के हिसाब से? ऐड कर देना चाहिए डायरेक्टर। समझ में आया ना बात कि जो डायरेक्टर की फीस हम दिया करते थे अब देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये कंपनी बिकने जा रहा है और इसका डायरेक्टर ही संभाल लेगा, तो उसको क्यों देंगे फीस भाई, हटा दो उसको। कितने रुपए? पचास, पचास और पचास।
आगे कहता है रेंट दस हजार per month paid by Shilpa limited, यानी इसने रेंट पेड किए कर रखा था काफी सारा, will not be charge against the profit of Shruti limited as latter company has own premises. यानी पहले इन दोनों के बीच में, मैं दोबारा रीड लाइन करता हूं, इसने रेंट पेड किया करती थी पहले कितना, यानी एक कंपनी है जिसने पेड कितना किया दस हजार per month paid by Shilpa इसके द्वारा, will not be charge against the profit of Shruti limited. अब जो ये श्रुति लिमिटेड है ये अपने प्रॉफिट में चार्ज नहीं किया करती थी, as later company has own premises, क्योंकि अब इसी की प्रॉपर्टी रही होगी, अब इसी के ऊपर इसे काम करना है। तो इसका मतलब ये जो खर्चा दस हजार हर महीने का था ये भी बच जाएगा मेरा, ठीक है, दस हजार हर महीने का बच जाएगा। तो एड रेंट, तो हर महीने का दस हजार मतलब कितना बच जाएगा, एक लाख बीस हजार। बारह महीने बचेंगे ना पूरे साल का, तो एक लाख बीस हजार। कहता है Shilpa limited not transfer its trade investment to Shruti limited. इसने कहा कि भैया मैंने जो अपना इन्वेस्टमेंट है वो मुझे आपको देना नहीं है, नहीं ट्रांसफर करेंगे। हेंस इंटरेस्ट नौ हजार would not be earn by the purchasing company. और जो ये परचेसिंग कंपनी है इसको इंटरेस्ट भी नहीं कमाएगी, ये अर्न करेगी या नहीं करेगी? नहीं करेगी। इसका मतलब फ्यूचर में अब शिल्पा लिमिटेड तो रहेगी नहीं, फ्यूचर में कौन सी कंपनी रहने वाली है? श्रुति। अब श्रुति के पास इन्वेस्टमेंट नहीं, क्योंकि इसने इसको इन्वेस्टमेंट दिया या नहीं दिया। जब इसके पास इन्वेस्टमेंट नहीं तो इसके पास फ्यूचर में इंटरेस्ट भी मिलेगा ही नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। तो एक तरीके से इसका प्रॉफिट जो है हमारा नौ हजार रुपए प्रॉफिट होगा या नहीं होगा फ्यूचर में? नहीं होगा, तो यानी नुकसान होगा फ्यूचर में, तो लेस कर देंगे, लेस इंटरेस्ट। कितने? नौ हजार महीने का है, क्या है? चलिए आगे कहता है Shilpa limited outsource some of its business work. जो ये है ना, कुछ काम करवाने के लिए बाहर से बुलाया करती थी किसी को एनुअल कॉन्ट्रैक्ट पे, जिसका पेमेंट कितना जाया करता था एक लाख चौबीस हजार। लेकिन however Shruti limited enough surplus staff to manage the same. मतलब समझ में आ रहा है, क्योंकि पहले इसका कामकाज कुछ और था, इसका कामकाज कुछ और था, इसके पास एम्प्लॉय का शॉर्टेज था, तो इसने पहले क्या करा था, काम करवाने के लिए बाहर से बुला के उससे काम करवा लिया करती थी। लेकिन जब इसने खरीद लिया, इसके पास इतने स्टाफ है कि बाहर से बुलाने की किसी को जरूरत, तो ये पैसे भी बच जाएँगे, तो बच जाएँगे तो ये भी क्या हो जाएगा, ऐड। ऐड क्या था हमारा, कॉन्ट्रैक्ट वर्क, कितने रुपए, ये माइनस है ना, कॉन्ट्रैक्ट वर्क कितने का हो जाएगा, एक सेविंग द कॉस्ट, ठीक है, चलिए आप टोटल कर लीजिए, टोटल करिए, कितने हैं? चार लाख पचास हजार, एक बीस माइनस नौ हजार और प्लस एक चौबीस, छः लाख पिचासी हजार, इसका आठ लाख और इसका बहुत ज़्यादा आ गया, तो बताने क्या आ रहा है? नौ लाख, हाँ पच्चीस, मेरा अट्ठाईस क्यों आ रहा है? अच्छा नब्बे हजार है, नौ हजार है ना, नौ पच्चीस। Future maintainable profit, average profit निकाल दो। तो एवरेज प्रॉफिट कैसे आएगा, सबको जोड़ दें, चौबीस लाख पैंतालीस हजार, डिवाइड किससे कर दें, आठ लाख पंद्रह हजार, ये आपका आ गया आठ लाख पंद्रह हजार फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट। पहले ये काम करोगे एवरेज प्रॉफिट। अगर मैं इसी सवाल में कहता नंबर ऑफ परचेज ईयर भाई साहब दो है, नंबर ऑफ परचेज, तो goodwill बताइए, तो पहले आपको ये वर्किंग नोट करना था, फिर आप एवरेज प्रॉफिट निकाल लेते, अब लास्ट में सिर्फ इसको दो से मल्टीप्लाई कर देते, जो क्या आता सोलह लाख तीस हजार। यही फर्म का क्या हो जाता, फर्म कह रहा हूँ कंपनी का क्या हो जाता, goodwill हो जाता। समझ में आ रही है बात आपको, क्लियर है? यानी यहाँ पे आपको goodwill निकालने में बड़ी बात नहीं है, goodwill तो एवरेज प्रॉफिट निकला, नंबर ऑफ परचेज से मल्टीप्लाई करो, मुश्किल काम, और आपको दिमाग कहाँ लगाना पड़ेगा, इसके प्रॉफिट एंड लॉस को एडजस्टमेंट करने में।